फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मेरे चैनल RUHI EDUCATOR पे आप लोगों का बहुत welcome है फ्रेंड्स, और मैं हूँ रूही। और फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए जो लेकर के आई हूँ वो है केमिस्ट्री के हाइड्रोकार्बन्स के MCQ। और ये आपके जो अपकमिंग एग्ज़ाम है DSSSB का, और जितना भी लोग जो science से रिलेटेड एग्ज़ाम्स दे रहे हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, तो आप लोग प्लीज़ देखिएगा। और फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है कि मैं DSSSB का जो 2018 का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर जो मैंने खुद भी अटेम्प्ट किया था उसको मैंने अपलोड कर दिया है बहुत पहले ही, और आप लोग उसको देख सकते हैं। और मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट भी क्रिएट हुई है, तो जिसमें फिज़िक्स की प्लेलिस्ट है, केमिस्ट्री की एंड DSSSB की जितने भी MCQs हैं, प्रीवियस ईयर के जो पेपर्स अपलोड हैं वो सब आप लोग देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, आपको ये भी पता है कि जो TGT, PGT और बायोलॉजी का एग्ज़ाम्स है, जो अपकमिंग एग्ज़ाम्स हैं यूपी के, और प्लस जो आपका KVS और NVS है उसके लिए भी बायोलॉजी के बहुत अच्छे अच्छे लेक्चर्स पूरे मेरे चैनल पे अपलोड हुए हैं और डेली डेली मैं लेक्चर्स अपलोड कर रही हूँ। तो प्लीज़ जितने भी लोग हैं उनको मैं ये कहूँगी कि आप लोग जो देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए, जिससे कि जो है नोटिफिकेशन या जो भी वीडियो अपलोड होता है आपको तुरंत मिल भी जाए। चलिए फ्रेंड, स्टार्ट कर देते हैं। आज जो हमारे पास जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है petrol, diesel and kerosene oil are obtained by. फिर आपके पास ए है of petroleum, okay, here A refers to. अब इसमें ये पूछा जा रहा है फ्रेंड्स कि जो पेट्रोल, डीजल और केरोसिन ऑयल हैं वो जो है दिए हुए ऑप्शन में से किससे जो है ऑब्टेन किए जाते हैं। यानी कि जो पेट्रोलियम है उसका आप लोग नंबर वन है आपके पास फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करेंगे तो मिलेगा आपको ये, टू है सब्लिमेशन करने पे, या फिर थ्री है लिक्विफैक्शन एंड फोर है स्टीम डिस्टिलेशन। तो देखिए फ्रेंड, अच्छा क्वेश्चन है और इसको मैं स्टार देना चाहूँगी। पहला ही क्वेश्चन है कि ये क्वेश्चन इजी है और पूछा भी जाता है एग्जाम में। यहाँ पे हमारे पास जो पहला ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट है, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। जब भी हम लोग पेट्रोलियम का फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करते हैं तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन के बाद आप लोगों को पेट्रोल मिलता है, डीजल मिलता है, केरोसिन ऑयल मिलता है। ओके, अब यहाँ पे मैं पेट्रोलियम के बारे में आपको बताना चाहूँगी फ्रेंड, ये जो पेट्रोलियम होता है ये कैसे निकाला जाता है। आपको पता है कि जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो डाई हो जाते हैं, उनकी जो बॉडी होती है वो सी में या ओशन के जो बॉटम में वो बैठती रहती है या सेटल हो जाती है। ओके, और उसके बाद धीरे धीरे करके ये पूरी कवर्ड हो जाती है, इसके ऊपर सैंड और क्ले की पूरी परत जमा हो जाती है। बहुत साल, मतलब मिलियंस ऑफ ईयर्स समझ लीजिए, मिलियन बिलियंस ऑफ ईयर्स हो जाते हैं। उसके बाद फिर जो है वहाँ पे उस प्लेस पे बॉटम में एयर भी नहीं होती है, टेम्परेचर बहुत हाई होता है, प्रेशर बहुत हाई होता है। उसके बाद जो डेड ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो पेट्रोलियम और नेचुरल गैस में ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं। तो फ्रेंड, इस प्रोसेस में आप ये समझ लीजिए कि कितना टाइम लगता है। इस प्रोसेस में जो है कम से कम मिलियन ईयर्स का टाइम लगता है। ओके, और ये जो हमारे पास पेट्रोलियम का जो रिज़र्व है वो आपको पता है कि वो सीमित संसाधन है, वो लिमिटेड है।
और उसको जो है इसीलिए आपने देखा होगा कि आप जो, जो भी कैंपेन चलाए जाते हैं कि जो फ्यूल है उसको सेव करिए और फ्यूचर में हमारी जो आने वाली जनरेशन्स हैं उनके लिए जो है फ्यूल या पेट्रोलियम नहीं मिलेगा वरना। तो इसीलिए आप लोगों को बहुत सारे मेजर्स या उपाय भी बताए जाते हैं। तो और देखिए फ्रेंड, ये जो पेट्रोलियम होता है वो डार्क ऑयली लिक्विड होता है, ओके, ये डार्क ऑयली लिक्विड होता है। और उसके बाद फ्रेंड ये जो डार्क ऑयली लिक्विड होता है पेट्रोलियम को क्या कहते हैं, ब्लैक गोल्ड भी कहते हैं। तो जो इसका मिक्सचर होता है फ्रेंड्स उसमें बहुत ही यानी वेरियस टाइप के हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, जिसमें कुछ ऑक्सीजन, कुछ सल्फर और नाइट्रोजन के कंपाउंड्स भी होते हैं। बहुत सारे फ्रैक्शंस ऑब्टेन किए जाते हैं और ये जो ऑब्टेन होते हैं वो कैसे होते हैं, वो जो क्रूड पेट्रोलियम जिसको हम लोग कच्चा पेट्रोलियम कह सकते हैं आप लोग, ठीक है, ये क्रूड पेट्रोलियम के फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से ऑब्टेन किए जाते हैं या प्राप्त किए जाते हैं। दूसरे क्वेश्चन पर आ जाते हैं हम लोग। दूसरा क्वेश्चन है hydrocarbon are used for the manufacture of. Hydrocarbon इनमें से किसके मैन्युफैक्चर के लिए यूज़ होता है? वन है पॉलीमर्स, बी है, टू है पेट्रोल एंड थ्री है डीजल एंड फोर है ऑल ऑफ the above. तो देखिए यहाँ पे जो आपका हाइड्रोकार्बन है फ्रेंड, वो आपको पता है कि वो पॉलीमर्स के मैन्युफैक्चरिंग में भी यूज़ होता है, पेट्रोल की मैन्युफैक्चरिंग में भी यूज़ होता है, डीजल पेट्रोल ये सब तो उसके फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से निकाले जाते हैं, अभी हमने बात की है। तो यहाँ पे हमारे पास जो ऑप्शन है वो four all of the above correct हो जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास है for paints higher hydrocarbons are used as. अब पेंट की बात हो गई, हर घर में आपको पेंट मिल जाएगा, आपने पेंट देखा है सभी ने। एक जो वन है हमारे पास solutes, two solvents, three solution and four mixtures. तो ये कहा जा रहा है फ्रेंड्स जो पेंट्स हैं, ठीक है, पेंट्स के लिए जो हाई, हाँ, जो हायर हाइड्रोकार्बन्स यूज़ होते हैं वो किस तरह से यूज़ होते हैं, तो हमारे पास जो थर्ड का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा वो सॉल्वेंट। ओके, यानी कि अगर आप किसी भी पेंट को पानी में डालेंगे फ्रेंड्स तो क्या होगा, जो पेंट होगा क्या पानी में मिक्स होगा? कभी नहीं मिक्स होगा, ठीक है। यहाँ पे जितने भी वुमेन हैं जो देख रही हैं, आप समझिए आप लोग जो नेल पॉलिश या नेल पेंट्स लगाते हैं उसको जो है जब हैंड वॉश करते हैं या सोप से वॉश करते हैं तो क्या वो छूटती है? कभी नहीं छूटती है। लेकिन छूटती किससे है? वो छूटती है आपकी जब आप लोग उस पर एसीटोन या फिर आपके जो नेल पॉलिश रिमूवर्स होते हैं उसको लगाते हैं। यानी कि जो पेंट होता है वो जो है आपका किस में सॉल्युबल होता है, वो आपका जो है यही जो आपके सॉल्वेंट्स हैं हायर हाइड्रोकार्बन के या फिर एसीटोन हैं, अल्कोहल्स हैं, इनसे आप लोग उसको रिमूव कर सकते हैं। ओके, नाउ अब यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे है फोर्थ वाला, four diesel, petrol, diesel and kerosene oil found under the earth crust are obtained by. अब यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो पेट्रोल, डीजल और केरोसिन ऑयल हैं जो अर्थ क्रस्ट में पाए जाते हैं वो कैसे ऑब्टेन किए जाते हैं। क्वेश्चन आपका है जो भी पूछा गया था उसको डिफरेंट वे में पूछ लिया गया है। One sublimation method, two liquefaction method, three simple distillation and four है फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हमारे पास ऑप्शन फोर्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है hydrocarbon which do not possess aromatic nature and resembles with paraffin is termed as. तो ऐसे हाइड्रोकार्बन जो कि एरोमेटिक नेचर नहीं पजेस करते हैं और पैराफिन से रिजेंबल करते हैं वो क्या कहे जाते हैं। तो ऑप्शन वन है हमारे पास हेटेरो एरोमेटिक, बी है homo annular, three is hetero paraffins and four है ऑल ऑफ the above. तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे पास जो थर्ड ऑप्शन है हेटेरो पैराफिन्स का वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। अगर फ्रेंड्स मैं जो है हाइड्रोकार्बन्स की बात करूँगी तो देखिए यहाँ पे जो हाइड्रोकार्बन होते हैं वो आपको पता है कि वो कितने टाइप्स के होते हैं। अगर हम लोग हाइड्रोकार्बन्स की बात करें तो यहाँ पर हम लोग इसको थ्री कैटेगरी में बांट सकते हैं। पहला तो आपका सैचुरेटेड हो जाता है, ओके, पहला जो है वो सैचुरेटेड है, दूसरा आपका अनसैचुरेटेड होगा और जो थर्ड वाला होगा वो आपका क्या हो जाएगा, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स हो जाएगा, ओके, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स हो जाएगा। नाउ अगर हम लोग सैचुरेटेड की बात करें तो आपको पता है जो सैचुरेटेड है उसमें एल्केन्स आएँगे, एल्केन्स होंगे, ओके, और एल्केन के साथ साथ कौन सा होगा, साइक्लो एल्केन भी होगा। एल्केन और साइक्लो एल्केन ये जो दोनों हैं ये आपके सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में आते हैं। फ्रेंड्स ये जो KVS का पीआरटी का क्वेश्चन पेपर हुआ था 2018 में, उसमें हाइड्रोकार्बन्स के बारे में पूछा गया था और उसमें सैचुरेशन और अनसैचुरेशन से ही क्वेश्चन आया हुआ था, ओके। नाउ अब यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पे जो आपका अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है उसमें कौन-कौन से आते हैं, इसमें आपको पता है कि फ्रेंड मैं यहाँ पे फिर से बता देती हूँ कि जो अनसैचुरेटेड होते हैं उसमें आपके एल्कीन आएगा, देख लीजिए ये है आपका एल्कीन और दूसरा आ जाता है alkyne. Friends please note down करते रहिएगा, एल्कीन एंड एल्काइन आता है। नेक्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन है उसको देख, सॉरी जो हमारे पास थर्ड कैटेगरी थी एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन की उसमें देख लेते हैं। उसमें हमारे पास जो एग्जाम्पल है एरोमेटिक में वो आपके पास बहुत ही फेमस है बेंजीन, और बेंजीन की रिंग बनाना सभी को आता होगा, ठीक है। ऑल्टरनेट पर इसमें क्या होते हैं, डबल बॉन्ड होते हैं, एक सिंगल एक डबल एक सिंगल एक डबल। नाउ दूसरा आपका नेफ्थलीन है, नेफ्थलीन भी आप अ, बना सकते हैं। नेफ्थलीन भी बहुत ईजी है, यहाँ पे देख लीजिए दो रिंग्स बस आपको जोड़ देनी है ऐसे ऐसे करके, और अगर आपका सर्किल जैसा स्ट्रक्चर है तो आप जानते ही हैं बॉन्ड्स के लिए किया गया है ये। नाउ तो अब यहाँ पर हम लोग जो है जो सिक्स वाला है वो देख लेते हैं। तो और उसके पहले मैं सिक्स की तरफ बढ़ने से पहले मैं थोड़ा सा आपको जो पेट्रोलियम है उसके बारे में बता देती हूँ। देखिए फ्रेंड, जो पेट्रोलियम गैस होती है लिक्विड फॉर्म में होती है, ठीक है, वो डोमेस्टिक फ्यूल में यूज़ होती है और जो है कार्बन ब्लैक के प्रोडक्शन में यूज़ होती है, ओके। Then उसके बाद उससे जो आपका जो गैसोलीन होता है, ओके, जो गैसोलीन होता है, अब यहाँ पे देखिए गैसोलीन जो होता है वो बहुत सारे फैट्स के लिए सॉल्वेंट होता है, रबड़, वार्निश, फ्यूल और ऑटोमोबाइल मोबाइल्स के लिए। नाउ जो केरोसिन होता है वो आप तो जानते ही हैं, पुराने ज़माने में भी वो मिट्टी का तेल का यूज़ करते थे स्टोव जलाने में, लैम्प जलाने में। ओके, और जो डीज़ल है आपको पता है बहुत सारे ऑटोमोबाइल्स में यूज़ होता है, डीज़ल के इंजन्स होते हैं। और जो लुब्रिकेटिंग ऑयल्स भी निकलते हैं, लुब्रिकेशन के लिए यूज़ होते हैं। पेट्रोलियम जेली जो जो वैसलीन पेट्रोलियम जेली और ये होती है जिससे कि जो है मॉइस्चर प्रोवाइड करते हैं, क्रैक हील्स में, एड़ियों में, फटी स्किन में लगाते हैं, मेडिसिन, कॉस्मेटिक, टॉयलेट सोप्स ये सब में यूज़ करते हैं। ओके, तो और पैराफिन वैक्स है तो बूट पॉलिशेज हैं, कैंडल्स हैं, वैक्स हैं, इसमें यूज़ होता है। नाउ अब हमारे पास जो सिक्स क्वेश्चन है वो देख लेते हैं। यहाँ पे है हमारे पास if different carbon atoms are joined together to form open chain of carbon atom with single bond only in a compound then such compounds are termed as. तो देख लीजिए यहाँ पे ऑप्शन है हमारे पास alkene, B alkynes, three ionic molecules and four है एल्केन्स। तो क्वेश्चन तो आप समझ ही रहे हैं, यहाँ पे मैं बता देती हूँ आपको। इसमें ये कहा गया है कि जो अगर डिफरेंट कार्बन एटम जो है एक दूसरे के पीछे वो जुड़े हुए हैं और एक ओपन चेन बना रहे हैं और सब में जो कार्बन है एटम है वो सिंगल बॉन्ड से ही जुड़ रहा है। ओके, तो ये क्या कहलाएगा? तो यहाँ पे बहुत ईजी है, ये हमारे पास जो ऑप्शन है वह ये एल्केन के लिए होगा। अब यहाँ पे अगर मैं ड्रॉ करके दिखाऊँ तो बस आप देखिए बनाते रहिए, ये देखिए, ये इसको आप कितनी भी लंबी कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास अब कितने कार्बन है यहाँ पे, one two three four five, यानी कि one two three four five. Okay, ये फाइव कार्बन की चेन है यहाँ पे, यानी कि ये हमारे पास अगर हम लोग इसको एल्केन कहेंगे तो ये हमारे पास पेंटेन हो गया, और pentane one two three four five ये पेंटेन है। आपको करना क्या है, बस हाइड्रोजन लगा देना है। कार्बन की वैलेंसी आपको फोर इंश्योर करनी है कि वो फोर फुल फुलफिल होनी चाहिए। ओके, वन पहले के लिए अगर आप देख लीजिए वन टू थ्री, then यहाँ पे फोर, फिर वन टू थ्री फोर, फिर यहाँ पे वन टू थ्री फोर, फिर वन टू थ्री फोर, फिर वन टू थ्री फोर यहाँ पे लास्ट में। चलिए नेक्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन है उसको देख लेते हैं, सेवेंथ वाला। सेवेंथ क्वेश्चन है फ्रेंड यहाँ पे, the compound in which these carbon atoms form a close chain are termed as. अब यहाँ पे पूछा जा रहा है जो कंपाउंड है ऐसे जिसमें कि जो कार्बन एटम है वो क्लोज चेन फॉर्म करता है, उसको क्या कहते हैं फ्रेंड्स। चार क्वेश्चन है ये मेरा। वन है एलिफैटिक हाइड्रोकार्बन्स, बी टू है cyclo alkanes, three alkanes and four है एल्कीन्स। तो यहाँ पे हमारे पास जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो साइक्लो एल्केन्स हो जाएगा। फ्रेंड यहाँ पे अब एट्थ क्वेश्चन आ गया है, aromatic compounds are one cyclic compounds, two aliphatic compounds, three saturated compounds, four है ऑल ऑफ the above. तो एरोमेटिक कंपाउंड्स के बारे में पूछा गया है, तो यहाँ पे जो एरोमेटिक कंपाउंड्स होते हैं वो साइक्लिक होते हैं, आपको पता है उनकी जो रिंग है वो साइक्लिक रिंग भी होती है। नाउ अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं।
फ्रेंड यहाँ पे नाइन्थ वाला है, in hydrocarbon carbon is tetravalent and hydrogen is. Hydrocarbon में आपको पता है ये कहा जा रहा है कि जो कार्बन होता है वो टेट्रावेलेंट होता है, लेकिन हाइड्रोजन कैसा होता है? वन है divalent, two trivalent, three monovalent and four जो है आपका टेट्रावेलेंट है। तो यहाँ पे नाइन्थ वाला है हमारे पास, उसमें हमारे पास करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? डाईवैलेंट। ओके, हाइड्रोजन की जो वैलेंसी है वो टू होती है। फ्रेंड्स मैं आपको एक बात यहाँ पे बता देना चाहती हूँ कि देखिए कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं एग्ज़ाम के लिए और आप लोग उसको प्लीज़ नोट करिएगा और जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको आप एक नोटबुक में अपने नोट्स में लिखते जाइए, प्रिपेयर करते जाइए। चलिए टेंथ वाला देख लेते हैं। यहाँ पे match the column one and column two and select correct answer from the codes given below. अब यहाँ पे कॉलम मैच करना है, कॉलम देख लेते हैं। यहाँ पे कॉलम वन में है हमारे पास alkanes, alkenes, aromatic, cycloalkanes. Column two है unsaturated, cyclic compound, saturated, close chain. Friend ये क्वेश्चन अच्छा है, देखिए इसमें एक ही क्वेश्चन से आपको कई चीज़ें पता चल जाएंगी। यहाँ पे आपके पास जो है कोड्स दिए हुए हैं ए बी सी डी और करेक्ट ऑप्शन आपको चूज़ करना है। तो मैं यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन बता देती हूँ आपको, मैंने यहाँ पे देख लिया है, आप भी देख चुके हैं। तो यहाँ पे जो हमारे पास टेंथ है उसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, वो टू हो जाएगा। ओके, टू कैसे हो जाएगा देख लेते हैं, इसको एक बार क्रॉस चेक करके भी देख लेते हैं। यहाँ पे टू में है हमारे पास जो एल्केन्स है, ठीक है, वो क्या हो जाएगा, सैचुरेटेड होता है। अभी आपको बताया था एल्केन्स होते हैं और साइक्लो एल्केन्स वो सैचुरेटेड होते हैं। Then आपके पास जो एल्कीन्स है वो अनसैचुरेटेड होते हैं, एल्कीन एंड एल्काइन ये बताया गया था। नाउ सी है आपके पास जो एरोमेटिक है वो क्या होते हैं, एरोमेटिक कंपाउंड जो है वो साइक्लिक कंपाउंड्स होते हैं। एंड जो डी है साइक्लो एल्केन्स उसके बारे में बताना है, तो डी का जो है आपके पास फोर जो है ये आप क्लोज चेन इसके लिए चूज़ कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे हमारे पास eleven, the bond angle of alkenes and alkynes with two carbon atoms are. अब कह रहे हैं जो बॉन्ड एंगल है एल्कीन्स का और एल्काइंस का विद टू कार्बन एटम्स वो जो है हमारे पास क्या होगा, वन है one twenty degree and one twenty degree, two है one twenty degree and one eighty degree and three है one hundred nine and one eighty degree, four है one hundred nine and one twenty degree. तो देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स बॉन्ड एंगल पे भी क्वेश्चंस आते हैं, तो बॉन्ड एंगल के लिए भी आप लोग स्टार बना लीजिए। स्टार क्वेश्चन है ये यहाँ पे जो इलेवेंथ है इसका हमारे पास, आपको इसको लर्न करना होगा। ये टू वाला करेक्ट है, यानी कि जो एल्कीन्स में बॉन्ड एंगल होता है वो वन ट्वेंटी डिग्री का होता है दो कार्बन के बीच में, और जो एल्काइन होता है उसमें आपके पास वन एटी डिग्री होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास unsaturated hydrocarbon contains. Unsaturated hydrocarbons में क्या होता है, one single and double bond, two only double bonds, three only triple bonds and four है डबल एंड ट्रिपल बॉन्ड। तो देखिए जो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होंगे उसमें क्या होगा फ्रेंड्स, तो एग्जाम्पल आपको बता चुके हैं कि जो है वो एल्कीन और एल्काइन। अगर हम किसी एल्कीन के बारे में बताएं तो यहाँ पे कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, तो यहाँ पे देख लीजिए आपको क्या करना है। और यहाँ पे इस तरीके से ये किसका, एथीन का स्ट्रक्चर है। ओके, now अब यहाँ पे, यहाँ पे कुछ नहीं है, लेकिन यहाँ पे हाइड्रोजन माना जाता है। ओके, इस मैंने लिखा नहीं है तो आप लोग कंफ्यूज मत हो जाइएगा, ये एथीन है। नाउ अगर मैं, अ, यहाँ पे एल्काइन बनाऊँ, कोई ट्रिपल बॉन्ड होगा उसमें, तो एल्काइन देखिए यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे ये बना देती हूँ, अब यहाँ पे सिर्फ वन हाइड्रोजन और सिर्फ वन हाइड्रोजन, तो यहाँ पे देख लीजिए डबल एंड ट्रिपल बॉन्ड यानी alkene and alkyne, ethene and ethyne. अब यहाँ पे हमारे पास बॉन्ड्स पता चल गए। Now next है हमारे पास match column one with column two and select correct answer by given codes. अब यहाँ पे कॉलम वन और कॉलम टू है फ्रेंड्स, तो स्ट्रक्चर देखते रहिए। ए में यहाँ पे आपके पास ये स्ट्रक्चर है, बी में यहाँ पे स्ट्रक्चर ये है, और कॉलम टू में आपके पास two two di methyl butane है, एंड उसके बाद टू है प्रोपेन, और कॉलम वन में सी में है सी एच थ्री का whole twice C H two, और ये हमारे पास टू मेथिल प्रोपेन है। Then यहाँ पे डी है सी एच थ्री का whole twice C, C H three का होल ट्वाइस, और फिर यहाँ पे फोर है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये आपको देख के पता चल गया होगा कि यहाँ पे स्ट्रक्चर्स हैं और, और उसको उसके नेम से बताना है। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने आपसे पहले भी कहा था, एक लेक्चर मैंने और अपलोड किया हुआ था पहले, जो कि HYDROCARBON, जिसमें कि हाइड्रोजन के बारे में बताया गया है, और I U P S C name का जो, जो लेक्चर है उसको प्लीज़ देखिएगा, उसमें मैंने नेमिंग करना भी बता दिया है वहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे देख लीजिए, फिर से एक बार चेक कर लेते हैं क्या होगा। तो जो थर्टीन है उसका हमारे पास जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो फ्रेंड यहाँ से देखते हैं हम लोग क्या हो जाएगा। यहाँ पे हमारे पास जो थ्री है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, थ्री यानी कि जो ए है यहाँ पे जो हमारे पास स्ट्रक्चर है, थोड़ा सा और मैं मिनिमाइज़ कर देती हूँ आपकी सुविधा के लिए। तो जो थर्ड वाला है ये मैंने कहा है ना कि करेक्ट हो जाएगा, इसको देख लेते हैं। ये देख लीजिए ए का थ्री है, ए का थ्री कैसे है, यहाँ पे है टू मिथिल प्रोपेन। तो अब आप जो है यहाँ पे एक कोई भी चेन यूज़ कर लेंगे, ठीक है, ज-, कार्बन जिसमें जो है आपको ज़्यादा हो और जिस जो आपके लिए जिसमें आपका साइड ग्रुप भी हो, इंक्लूड हो, या वो हम अकॉर्डिंगली चूज़ करते हैं। ओके, जब हम लोग I U P S C name कर रहे थे तो वो लेक्चर प्लीज़ देखिएगा, उसमें भी बताया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे लास्ट में क्या लगा हुआ है, प्रोपेन। प्रोपेन का मतलब क्या है कि यहाँ पे थ्री कार्बन है। कितने कार्बन है, थ्री कार्बन है। नंबरिंग अगर करेंगे वन, then यहाँ पे टू कार्बन, फिर ये थ्री कार्बन। तो टू पे क्या कौन सा ग्रुप लगा हुआ है, मिथाइल, तो इसीलिए टू मेथिल लगा दिया है और टू मेथिल प्रोपेन कर दिया है। नाउ अब यहाँ पर हम लोग बी वाला देख लेते हैं। देखिए जो बी है उसके लिए वन कहा गया है, तो यानी कि यहाँ पे एक ही जो आपका, अ, two two di methyl butane है। टोटल जो कार्बन है ये फोर है, ठीक है। टोटल कार्बन देख लीजिए फोर है यहाँ पे, टू यहाँ पर है और यहाँ पे भी टू है और टू, और आपका यहाँ पे जो नेमिंग दी की गई है एक, एक ही कार्बन पे आपके यानी कि टू नंबर की पोजीशन पे दो मिथाइल लगे हुए हैं ग्रुप, तो उसको जो है टू टू डाई मिथिल ब्यूटेन कह दिया गया है। नाउ अब यहाँ पर जो सी है उसके लिए चेक कर लेते हैं। सी जो है ये प्रोपेन है। नाउ अब डी जो है, D is two two dimethyl isopropane. Now iso group यहाँ पर लग चुका है। तो अब यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं फ्रेंड्स। तो अब यहाँ पे आपको होपफुली जो है ये क्लियर हो गया होगा। और मैं आपसे ये कह रही हूँ कि ये जो आप I U P S C name है फ्रेंड्स उसको ज़रूर देखिएगा, क्योंकि जो है नेमिंग पे एक दो क्वेश्चन आते हैं। ओके, किसी भी एग्ज़ाम में अगर केमिस्ट्री आ रही है तो उसमें आपको नेमिंग पे I U P S C name पे क्वेश्चंस आते हैं फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट हम लोग स्टार्ट कर देते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास फोर्टीन्थ वाला। फोर्टीन्थ में है यहाँ पे addition of dihydrogen gas to alkene and alkyne in the presence of finely divided catalyst like nickel, platinum, palladium is called. One है dehydrogenation, two catenation, three carbonation and four है हाइड्रोजनेशन। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है फ्रेंड्स कि जो है एल्कीन और एल्काइन पर, एल्कीन और एल्काइन पर जो हाइड्रोजन गैस का यानी डाई हाइड्रोजन मतलब एच टू है, एच टू का एडिशन करते हैं और जो कैटालिस्ट यूज़ करते हैं निकल, प्लैटिनम एंड पैलेडियम, तो इसको क्या कहा जाता है, ये कौन सी रिएक्शन है फ्रेंड? यहाँ पे देखिए ये होता है हाइड्रोजनेशन। हाइड्रोजनेशन मीन्स कि हाइड्रोजन को ऐड करा रहे हैं। ओके, तो यहाँ पे हाइड्रोजन को डाई हाइड्रोजन को यानी कि एच टू को जो है एडिशन कराया जा रहा है और ये डाई हाइड्रोजन कहलाती है। नेक्स्ट है हमारे पास फिफ्टींथ क्वेश्चन। फिफ्टींथ में है हमारे पास all alkyl halide undergoes reduction process except. सारे एल्किल हैलाइड जो होते हैं वो एल्किल हैलाइड के लिए फ्रेंड जैसे कि मान लीजिए आपके पास अगर सी एच थ्री है और एल्किल हैलाइड, ये जो एक्स ग्रुप।